उत्तर प्रदेश में संचालित हजारों की संख्या में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों को लेकर के प्रदेश सरकार ने एक बड़ा निर्णय लिया। अब अवैध मदरसों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों का दाखिला परिषदीय विद्यालयों में करवाया जाएगा। इसी को लेकर हमारे संवाददाता संजय मिश्रा ने अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी संजय मिश्रा से खास बातचीत की है, सुनिए।
अवैध मदरसों में तालीम हासिल करने वाले छात्रों के भविष्य को संवारने एवं अवैध मदरसों को बंद करने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। अब इन छात्रों को परिषदीय विद्यालयों में शिफ्ट किया जाएगा। मैं बहराइच के जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी के पास में हूं। मैं आपसे बात कर लेता हूं कि आ, क्या व्यवस्थाएं हैं, क्या पत्र आया है, मुख्य सचिव ने क्या निर्देश दिया है। सर, क्या निर्देश दिया है?
देखिए, शासन का निर्देश आया है कि मदरसों में अगर कोई गैर मुस्लिम बच्चा अध्ययनरत है तो उसको परिषदीय विद्यालय में शिफ्ट कर दिया जाए। और दूसरा निर्देश ये है कि जो गैर मान्यता प्राप्त मदरसे हैं, इन मदरसों के बच्चों को भी परिषदीय विद्यालयों में शिफ्ट कर दिया जाए। और इसके लिए जिलाधिकारी महोदया के द्वारा टीम गठित कर दी गई है। हमारे अपने बहराइच जनपद में जो पिछले निर्देश के क्रम में सर्वे हुआ था, उसमें लगभग चार सौ पंचानवे मदरसे सर्वे में आए थे। शासन के निर्देश में यह भी है कि अगर कोई मदरसा छूट गया है तो उसको भी इसमें शामिल कर लिया जाएगा। तो उस चार सौ पंचानबे मदरसों में लगभग चालीस हजार की तादाद में बच्चे अध्ययनरत हैं। इनको परिषदीय विद्यालयों में नामांकन इनका कराया जाना, शिफ्ट कराया जाना है। तो आप भी जानते हैं कि ये जो मदरसे गैर मान्यता प्राप्त हैं, ये उन छात्रों को ना कोई अंक पत्र देते हैं, ना कोई प्रमाण पत्र देते हैं। उन छात्रों के भविष्य के साथ एक तरह का ये खिलवाड़ ही है। तो इसलिए मेरा ऐसे प्रबंधकों से अनुरोध है आपके माध्यम से कि वो स्वयं पहल करके अपने बच्चों का नामांकन परिषदीय विद्यालयों में करा दें और इस पर कड़ाई से अमल किया जाएगा, इसका पालन कड़ाई से सुनिश्चित कराया जाएगा।
आ, उत्तर प्रदेश में हजारों की संख्या में अवैध मदरसा संचालित हैं और लाखों की संख्या में बच्चे तालीम हासिल करते हैं। अब सरकार ने जो फैसला लिया है, निश्चित तौर पे बच्चों का भविष्य तो जरूर संवरेगा, लेकिन अवैध मदरसा संचालकों में हड़कंप की स्थिति देखी जाएगी। संजय मिश्रा, India news, Bahraich.
Rahul Gandhi ने सुल्तान।